कक्षा सात में पढ़ने वाली एक लड़की दुकान पर खरीदारी करने के बाद अपने घर वापस जा रही थी। जैसे ही वो रास्ते में जा रही थी तो उसे एक लड़का मिल जाता है, राजू। राजू गांव में कम और दिल्ली में ज़्यादा रहता था, इसलिए वो उसको देखकर किसी भी लड़की को एक्साइटमेंट होता था। इस बार देखने के बाद वो उसे सलाम करती है। सलाम करने के बाद कहती है कि भैया तुम ठीक तो हो? वो लड़का कहता है कि मैंने तुम्हें पहचाना नहीं, तुम कौन हो? वो लड़की बताती है कि मैं सोफिया की छोटी बहन हूँ, वही सोफिया जिसको तुमने दिल्ली में काम जो लगवाया था। राजू जब उसकी तरफ को देखता है, कहता है कि तुम इतनी छोटी सी थी, दो तीन साल में इतनी बड़ी हो गई हो। वो इतने देखकर शर्मा जाती है, कहती है कि भैया मुझे भी दिल्ली में जाकर काम करना है, मुझे भी सिलाई कढ़ाई का बहुत अच्छे से काम आता है, यही काम मेरा दिल्ली में लगवा दो। मैं और मेरी बहन जब वहाँ काम करेंगे, वहाँ पैसे कमाएंगे, घर वालों को ज़्यादा पैसे देंगे तो अच्छा लगेगा। लेकिन राजू कहता है कि तुम्हें अपना ध्यान पूरी तरह से पढ़ाई में रखना चाहिए और काम वाम की तरफ में ध्यान नहीं देना चाहिए। लेकिन लड़की कहती है कि मुझे दिल्ली ही जाना है। जब उसे ज़िद करने लगती है तो कहता है कि तुम्हारी अम्मी, तुम्हारे अब्बू को इस बात पर ऐतराज़ होगा, इसलिए मैं तुम्हें कहीं भी लेके नहीं जाना चाहता। लड़की कहती है कि मेरे अम्मी अब्बू को जब पता चलेगा तब तक देर हो चुकी होगी और जब मैं पैसे भेजूंगी तो उन्हें खुशी होगी। यही बात सुनने के बाद राजू कहता है ठीक है, अगर तुम नहीं मानती हो तो चलते हैं। राजू उसे अपने साथ लेकर चला जाता है और जब वहाँ जाता है तो उससे वो काम जिस काम के लिए वो गई थी वो नहीं कराया जाता, बल्कि उसे वैश्यावृत्ति के धंधे में डाल दिया जाता है। और उस लड़की के पहला ग्राहक जो होता है वो 80 साल का एक बूढ़ा व्यक्ति होता है। यहीं से उसकी ज़िंदगी में हर दिन नए चेहरे होते थे और हर दिन उसके साथ मनमानी किया करते थे। लेकिन उस लड़की की ज़िंदगी पूरी तरह से नरक की ओर चली जाती है। लेकिन एक झटके ने, एक इंसिडेंट ने उस लड़की को जहां से चली थी वहीं लाकर कहानी ख़त्म हो जाती है। आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, मैं उस्मान सैफ़ी। आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूं, ये सच्ची घटना है राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली के शास्त्री पार्क की। दरअसल एक लड़की एक और लड़की के साथ फरीदाबाद से दिल्ली के लिए मेट्रो गाड़ी पकड़ते हैं और जैसे ही वो मेट्रो में बैठने की कोशिश कर रहे थे तो बहुत ज़्यादा भीड़ होती है। भीड़ के चक्कर में जो बड़ी लड़की होती है वो मेट्रो में बैठ जाती है, जबकि जो छोटी लड़की जिसकी उम्र लगभग तेरह साल के आसपास होती है वो ट्रेन में बैठ ही नहीं पाती और ट्रेन चल पड़ती है। वो लड़की काफ़ी चीखती है, चिल्लाती है, रोती है, गिड़गिड़ाती है, ट्रेन को रुकवाने की अपील कर रही थी, लेकिन मेट्रो के दरवाजे जैसे ही बंद होते हैं बाहर की आवाज़ अंदर नहीं आती और अंदर की आवाज़ बाहर नहीं आती। शायद वो साउंड प्रूफ जैसी जो होती है। उस लड़की की चीखों का कोई असर नहीं पड़ रहा था और चीख सुनने के बाद एक पुलिस अधिकारी था, उस लड़की उसने उस लड़की को देखा। उस लड़की को देखने के बाद उससे कहा कि तुम्हारा नाम क्या है, तुम कौन हो और क्या बात है, क्यों चिल्ला रही हो? वो कहती है कि मेरी बहन है जो गाड़ी के अंदर चली गई है, इसलिए मुझे वापस अपनी बहन के पास जाना है। और जैसे ही वो बहन की बात कर रहे थे तो उसने कहा कि ठीक है, तुम परेशान मत हो, इंतज़ार करते हैं, तुम्हारी बहन जल्दी से जाएगी, क्योंकि पाँच मिनट में गाड़ी जाती है और पाँच मिनट में गाड़ी उधर से आ जाती है। कई घंटे बैठने के बाद भी कोई वापस लौट कर नहीं आता उस लड़की को लेने के लिए।
पुलिस वाला भी परेशान हो जाता है और जब परेशान हो जाता है तभी वो इलाके के सी डब्ल्यू सी यानी कि चाइल्ड वेलफेयर कमेटी के अधिकारियों को फ़ोन किया जाता है और वो आते हैं और उस लड़की से बातचीत करने की कोशिश कर रहे थे। इसके बाद जब उस लड़की के परिवार वालों ने किसी ने कोई संपर्क करने की कोशिश ही नहीं की, तब चाइल्ड वेलफेयर कमेटी ने उसे शेल्टर होम में जाकर पहुंचा दिया, जहां पर इस तरह के बच्चे रहते हैं जिनके माँ बाप नहीं होते या जो बच्चे मानव तस्करी के बाद वहां लाए जाते हैं। इस तरह के बच्चों को ऐसी जगह सुरक्षा के हिसाब से रखा जाता है, उनकी खान पीन की, उनके रहन सहन का पूरा इंतजाम होता है। और ये बात आई गई हो जाती है। लगभग एक महीने का समय बीत जाता है और एक महीने के समय बीतने के बाद Shakti Vahini जो NGO Delhi में काम करती है, उसके एक सदस्य को ये पता चलता है कि एक लड़की मेट्रो स्टेशन पर मिली थी, उसकी एक बड़ी दिलचस्प कहानी है। और जैसे ही ये बात Shakti Vahini के सदस्य को पता चलती है, वो सीधा दिल्ली महिला आयोग के अध्यक्ष Swati Maliwal के पास जाते हैं 5 दिसंबर 2015 को। जैसे इनके पास जाते हैं, उनसे जाकर बात आते हैं कि एक लड़की है जो मेट्रो स्टेशन पर मिली थी, फिलहाल शेल्टर होम फरीदाबाद में रह रही है। इसके बाद दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष Swati Maliwal एक टीम गठित करती हैं। उस टीम के अंदर सुषमा कोहली होती हैं, साथ ही सारिका होती हैं। सारिका और सुषमा दोनों Shakti Vahini NGO के साथ पहुंच जाती हैं उसी जगह पर। वहां जाने के बाद उस लड़की से मुलाकात करती हैं, उससे बातचीत करने की कोशिश करती हैं। जैसी बातचीत करते हैं तो एक ऐसी कहानी सामने आती है। इस कहानी को सुनने के बाद न केवल NGO के बल्कि उन महिलाओं के भी रोंगटे खड़े हो जाते हैं। दरअसल ये लड़की पश्चिमी बंगाल का एक ज़िला होता है नाडिया, और उसी का ही एक गांव लगता है, वहाँ की ये लड़की रहने वाली होती है। ये लड़की बताती है कि उसी के गांव का रहने वाला एक राजू नाम का लड़का होता है और राजू नाम का लड़का उसको काम दिलाने के लिए पश्चिमी बंगाल से सीधा Delhi लेके आ जाता है। और Delhi लाने के बाद जब पहली बार, यानी कि ये सितंबर 2015 को पहली बार वो जिसका प्रथम सप्ताह बताया जाता है, जब Delhi आती है, शास्त्री पार्क में वो रह रही थी, बहुत ज़्यादा थकी होने की वजह से उसको एक कैप्सूल दिया जाता है और कैप्सूल लेते ही उसके शरीर के हार्मोन्स अलग तरीके से काम करने लगते हैं। जब लड़की वो परेशान हो जाती है उस कैप्सूल को खाने के बाद, तो वो राजू जिसको अपनी छोटी बहन की तरह वो लेके आया था, वो राजू उसके साथ शारीरिक संबंध बनाता है, उसका कई बार बलात्कार करता है। उस घर में जबकि उसकी बीवी भी होती है, साथ ही उसकी साली होती है, उसकी साली और उसकी बीवी इसमें कोई एतराज़ नहीं करते हैं। दिन निकलता है और उस लड़की को पूरी तरह से होश में नहीं आता। अगला शाम आती है, शाम आने के बाद फिर से वही गोली दी जाती है और गोली देने के बाद फिर से राजू उसके साथ वही शारीरिक संबंध बनाता है जो उसके साथ पहली बार हुआ था। तीसरा दिन निकलता है, तीसरे दिन भी वैसे ही उसे एक कैप्सूल दिया जाता है। कैप्सूल देने के बाद, क्योंकि कैप्सूल को लेते ही उसके अंदर के जो हार्मोन्स थे वो अलग तरह से काम करना शुरू कर देते हैं और उस लड़की को ये होश ही नहीं रहता था कि कोई उसका शारीरिक, उसका बलात्कार कर रहा है, उसका रेप कर रहा है। तीन दिन हो जाते हैं। जब चौथा दिन आता है, चौथे दिन राजू के पास एक कॉल आती है लक्ष्मी नगर से। वहाँ से एक अस्सी साल का एक बूढ़ा व्यक्ति होता है जो पैसे से ठीक ठाक अमीर आदमी होता है। उसने एक लड़की की चाहत, उसने एक लड़की की डिमांड की और राजू ने अपनी साली के साथ उस लड़की को भेज देता है। और जैसे ही वो लड़की जाती है, क्योंकि उस दिन उसने कैप्सूल नहीं लिया होता, उसे बताया जाता है कि तुम्हें जैसा वो व्यक्ति कहेगा, जैसा वो आदमी कहेगा, तुम्हें वैसा ही करना पड़ेगा। अगर तुमने वैसा नहीं किया तो सही नहीं होगा। वो लड़की वहाँ जाती है, उस बूढ़े आदमी को देखकर वो परेशान हो जाती है, क्योंकि जिस तरह से बूढ़ा आदमी उसके साथ गलत हरकत करने की कोशिश कर रहा था तो लड़की ने उसने चीखने चिल्लाने की कोशिश की। तभी राजू की साली उसके पास पहुंचती है और जाकर कहती है कि यदि अपनी बहन की ज़िंदगी की तुम्हें परवाह है तो बिल्कुल भी शोर मचाने की कोशिश मत करना, जैसा ये लोग कहते हैं तुम्हें बिल्कुल वैसा ही करना पड़ेगा। और उसने जब देखा कि उसकी बहन की जान खतरे में है, तब Shazia ने इस बात पर कोई विरोध नहीं किया, जबकि उसकी उम्र लगभग तेरह साल की थी। उसके सामने जो एक व्यक्ति था जिसकी उम्र लगभग अस्सी साल के आसपास होती है और वो अस्सी साल का बूढ़ा आदमी अपनी पोती की उम्र की उस लड़की के शरीर के साथ खेलता रहता है। जब लगभग घंटे दो घंटे उसके साथ बिताता है, उसके बाद उस लड़की को कहता है कि तुम यहाँ से चले जाओ। Shazia जिस लड़की यानी कि राजू की साली के साथ गई हुई थी, वापस अपने घर पे आती है, रोती है, बिलबिलाती है, बिलखती है, कहती है कि मुझे मेरे माँ मेरे बाप के पास वापस छोड़ दो या मुझे मेरी बहन के पास छोड़ दो, तुम इस तरह से मेरे साथ कुछ भी मत करो। लेकिन राजू की अब ये कोई पहली बार नहीं था, बल्कि राजू उस खुद उसके साथ बलात्कार किया करता था। साथ ही वो राजू नए नए ग्राहकों के पास उसको भेजना शुरू कर देता है। किसी दिन पंद्रह लोग होते थे तो किस दिन बीस लोग होते थे, कुछ लोग उसके घर पे आ जाया करते थे तो कहीं वो वैश्यावृत्ति के लिए किसी होटल में भेज दिया करते थे। नई नई जगह पर उस लड़की का आना जाना होता था। साथ ही उसकी सुरक्षा में उसकी साली लगातार जाया करती थी। इसी तरह से धीरे धीरे करके सप्ताह और महीना बीतने लगता है और 11 नवंबर 2015 को वो लड़की फरीदाबाद की एक कॉल थी, फरीदाबाद में उसको जाना था। यहाँ राजू की साली और वो लड़की जैसे ही फरीदाबाद में जाते हैं, एक ग्राहक से मुलाकात होती है। ग्राहक से मुलाकात करने के बाद घंटे दो घंटे वहाँ बिताने के बाद जैसे ही वो लड़की वापस शास्त्री पार्क के लिए मेट्रो में बैठने की कोशिश कर रहे थे, साली तो बैठ जाती है राजू की, लेकिन वो लड़की बैठ नहीं पाती। और जब बैठ नहीं पाती तो उसके बाद फिर ट्रेन चल पड़ती है और वो लड़की पुलिस वाले के पास में रोती हुई बिलखती रहती है। हालांकि इस बीच में बताया जाता है कि जो राजू की साली थी वो आई थी, लेकिन पुलिस वालों के बीच में घिरा हुआ देखकर उसने लगा कि शायद ये सुरक्षा की दृष्टि से सही नहीं होगा, इसलिए वो लड़की ने उसे रोकने की, टोकने की कोई कोशिश नहीं की और उस लड़की को ज़्यादा जाकर यहाँ से भेज दिया जाता है शेल्टर होम। और जब Shakti Vahini NGO के सदस्य साथ ही दिल्ली महिला आयोग की सदस्य जिसमें देख रहे थे तो उन्हें लग रहा था कि 11 नवंबर को ये लड़की मिलती है और 5 दिसंबर तक कोई एफआईआर दर्ज ही नहीं होती। इस बात को लेकर वो काफ़ी ऐतराज़ करते हैं और काफ़ी गुस्सा भी करते हैं। इस बात को लेकर काफ़ी कहा सुनी भी होती है। तब जाकर Delhi का एक न्यू उस्मानपुर एक थाना होता है, वहाँ पर एफआईआर दर्ज की जाती है और दर्ज करने के बाद उस लड़की के को सीधा वहीं शास्त्री पार्क में लेके जाया जाता है, उसी जगह पर जहाँ पर लगभग ढाई तीन महीने के आसपास तक वो लड़की रही थी। उस लड़की को जब आसपास के लोगों से दिखाया जाता है, उसे बातचीत कराई जाती है, क्योंकि रोज़ का उसका आना जाना वहाँ से होता था, तो लोगों ने उस लड़की को देखते ही पहचान लिया था क्योंकि राजू के साथ थी, राजू के घर पे थी। उस उस व्यक्ति को, उसकी पत्नी को राजू के नाम से जानते थे, उसके परिवार के नाम से जानते थे। लेकिन जब पुलिस वाले, साथ ही वो NGO के लोग और साथ ही महिला आयोग के सदस्य जो होते हैं, जब वहाँ मौके पर पहुँचते हैं तो उस वक्त वहाँ पर राजू मिलता ही नहीं है, ना ही उसके परिवार का कोई सदस्य मिलता। इसलिए पुलिस वालों की फिर मजबूरी बन जाती है, उस लड़की को शेल्टर होम के अंदर रखा जाता है। वहाँ रखने के बाद इस लड़की की बहन को भी ढूँढने की लगातार कोशिश की जा रही थी। Delhi के अलग अलग कोठों पर जाकर जब छापेमारी की जाती है तो उसकी बहन का कहीं भी कोई अता पता चलता ही नहीं है। इसके बाद इस लड़की को इसके परिवार के, यानी कि पश्चिम बंगाल का जो ज़िला होता है नाडिया नाडिया का ही एक गांव होता है, वहाँ पर जाकर संपर्क करने की कोशिश की जाती है। परिवार के लोग यानी कि माँ और उसके अब्बू दोनों वहाँ पहुँचते हैं। वहाँ आने के बाद जब अपनी बेटी को देख रहे थे तो बेटी को देखकर उन्हें बिल्कुल भी यकीन नहीं हो रहा था। जिस बेटी को तीन महीने पहले देखा था, तीन महीने के बाद देखकर उन्हें बिल्कुल आश्चर्य होता हो रहा था, क्योंकि तेरह साल की वो लड़की तेरह साल की नहीं लग रही थी, बल्कि तेईस साल की लग रही थी। और तेईस साल के लगने के पीछे यही वजह थी क्योंकि उस लड़की को हार उसके हार्मोन्स बदलने के लिए कभी कभी नशे का इंजेक्शन दिया जाता था, तो कभी उसे कैप्सूल खिलाया जाता था। और कैप्सूल खिलाने की वजह से और नए नए लोगों के मिलने की वजह से उसके साथ हर दिन पंद्रह से बीस लोग जब बलात्कार क्या करते थे तो उसके शरीर का ढांचा पूरी तरह से बदल चुका था। माँ और उसके बाप को यकीन नहीं हो रहा था कि उसकी बेटी के साथ आखिरकार ऐसा क्या हो गया है। उसकी बेटी को सीधा उसके घर पहुंचा दिया जाता है और उसकी बहन को ढूंढने की लगातार कोशिश कर रहे थे। तभी अंदाज़ा लगाया जा रहा था कि राजू ने शायद जिस कोठे पर उसकी बहन होगी, क्योंकि उसकी बहन साल 2012 में ठीक वैसे ही आई थी जिस तरह से Shazia आई थी। सोफिया का भी कहीं पता नहीं चलता कि वो कहाँ थी और जिस जिस कोठे पे छापेमारी कर रहे थे वहाँ पर सोफिया नाम की कोई लड़की मिलती ही नहीं है। इसलिए चाहे वो सी डब्ल्यू सी हो या Shakti Vahini हो या दिल्ली महिला आयोग की सदस्य हों, उन्हें बेरंग लौटना पड़ता है। साथ ही इस लड़की के बारे में जो हुआ था वो वाकई बहुत भयानक होता है। घर वालों के, परिवार वालों को वो मिल तो जाती है, लेकिन तीन महीने में उसकी ज़िंदगी पूरी तरह से बर्बाद हो जाती है। दोस्तों, इस पूरे घटनाक्रम को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान करना नहीं है, किसी का दिल दुखाना नहीं है, बल्कि आपको जागरूक करना है, आपको सचेत करना है, आपको बताना है, आपको जताना भी है कि बात चाहे साल 2015 की हो, 20 की हो, 23 की हो, आज भी इसी तरह से लड़कियों को वैश्यावृत्ति के धंधे में डाला जाता है। कभी उन्हें लालच दिया जाता है अच्छे मोबाइल का, कभी लालच दिया जाता है उन्हें मोहब्बत प्यार का, कभी लालच दिया जाता है उन्हें अच्छी नौकरी का, कभी लालच दिया जाता है उन्हें अच्छे जगहों पर घुमाने का। इसलिए कभी कभी लड़कियां इस तरह के झमेले में फंस जाती हैं और फंसने के बाद वो छोटे से लालच में आने के बाद उन लड़कियों के साथ लंबे समय तक शारीरिक शोषण होता रहता है। यदि वो उस दलदल में धंस जाती हैं तो उस दलदल से कभी निकल कर बाहर आ ही नहीं पाती हैं। ऐसी ना जाने कितनी लड़कियां हैं जो इस वैश्यावृत्ति के धंधे में जाने के बाद कभी वापस नहीं आई हैं। यदि लड़कियां वापस पहुंच जाती हैं तो उन्हें समाज में वो दर्जा नहीं मिल पाता। साथ ही उन्हें वो व्यक्ति कोई अगर उन्हें पता चल जाए कि इसके साथ वैश्यावृत्ति के धंधे में थी तो उन्हें कोई समाज में कोई व्यक्ति अपनाने की कोशिश भी नहीं करता। इसलिए हमेशा सुरक्षित रखने के लिए या सुरक्षित रहने के लिए ये कहानी सुनाई जाती है ताकि आप तक पहुंच सकें और इस तरह के अनजान व्यक्तियों पर बिल्कुल भी भरोसा ना करें। आज दोस्तों फ़हीम खान हैं, आज इनका जन्मदिन है, इनको जन्मदिन की बहुत सारी शुभकामनाएं, बहुत बहुत मुबारकबाद। साथ ही कुछ लोगों ने नाम लेने की अपील की थी जिसमें श्रीशांत कुमार हैं, साथ ही कृष्णा हैं, आसिफ सैफ़ी हैं, अजहर खान, सुनीता राजपूत हैं, याकूब खान हैं, राम स्वरूप हैं, नवेद नकवी, लोकेंद्र गुप्ता हैं, चंदन सिंह हैं, प्रवीण गुप्ता हैं, मुन्ना खान हैं, मुन्ना कुमार हैं, सुनील कुमार गुप्ता हैं, संजय कुमार यादव हैं। इन लोगों ने नाम लेने की अपील की थी। आप सब लोग अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।